प्रणाम दोस्तों, मैं AROHI आप सभी का दिल से वेलकम करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सभी सेफ होंगे एंड पॉजिटिव होंगे। सबसे पहले तो बहुत सारा थैंक यू एंड ग्रेटिट्यूड कि आप सबने मुझे इतना सारा दिल भेजे हैं, यानी कि हार्ट भेजे हैं। और मेरा पूरा कल का परसों का जो वीडियो है वो पूरे हार्ट हार्ट सिंबल से भर गया है। And thank you so much इतना सारा प्यार देने के लिए। और मैं बहुत जल्दी इस सब हार्ट को कनेक्ट करके एक बिग हार्ट में कनेक्ट कर, कन्वर्ट करूँगी, ठीक है। तो आज हम बात करने वाले हैं current energy and new moon के बारे में मैं बात करूँगी। और जब जब New Moon आता है तो मैं ज़रूर आप सभी को बताती हूँ आपको क्या करना और क्या नहीं करना, किन चीज़ों का ख्याल रखना है। तो ऐसे ही कुछ चीज़ों को बारे में बताने में इस बार भी आई हूँ, जो कि आपको ये जो New Moon लगा है, ये New Moon ना बहुत ही प्यारा है इस बार का, लेकिन प्यारे के साथ साथ में कुछ चीज़ें ना आपकी ओवरफ्लो में जा सकती हैं। और जब कोई काम आप ओवरफ्लो में करोगे तो वो फिर आपके दुख का कारण भी बन सकती है। तो सबसे पहले मैं बात करूँ तो कल से क्या अभी से भी आप देख रहे होंगे, दो तीन दिन पहले से ही इसकी एनर्जी शुरू हो जाती है, आप इसको फील कर लेंगे। जैसे मैं बताऊंगी ना तो आपको लगेगा कि हाँ हम ये एनर्जी फील कर चुके हैं या कर रहे हैं। तो सबसे पहले जैसे कि New Moon हमारा लग रहा है आ, कल से, चार अगस्त से, ठीक है। तो आप सभी जानते हैं पोर्टल की भी एनर्जी है, New Moon की भी एनर्जी है। तो इस समय ना सन और मून दोनों एक साथ काम कर रहे हैं। अगर मैं एस्ट्रोलॉजिकल बात करूँ ना तो लियो में ही सन New Moon की एनर्जी क्रिए क्रिएट हो रही है, यानी कि New Moon में, New Moon जो है सन यानी लियो के साथ में लग रहा है, ठीक है, उसका उदय लियो, लियो में हो रहा है। तो जहाँ पे मैस्कुलिन एंड फेमिनिन से हम रिप्रेजेंट करते हैं सन को और मून को। तो New Moon और जो लग रहा है ना इस बार, एक्चुअली मैं थोड़ा सा आज मैं जो बात कर रही हूँ ना तो मेरा शायद थोड़े से शब्द ना खिंच खिंच के होंगे, क्योंकि ना आ, मैं इस समय जो पूरा एनर्जी में हूँ तो मैं एक साइलेंट जोन में हूँ। तो मैं मतलब कोशिश कर रही हूँ बोलने की, बिकॉज़ मुझे आपको गाइडेंस देना है। बट हाँ, इस समय मेरा प्रॉपर एनर्जी जो है एक साइलेंट वे में वर्क कर रहा है। जब से मैंने वो परसों जो एक चैनलिंग की थी ना, जिसमें मैंने आपको आपको अपना दिल का वो बताया था एनर्जी का, तब से एक ऐसी एनर्जी में हूँ जहाँ एक बेहोशी है, बेहोशी इन द सेंस कि एकदम अपने में हूँ। मुझे बाहर का कुछ सम, याद नहीं है या कुछ समझ में नहीं आ रहा या कुछ भी है एक्स वाई जेड, जो बाहर से कनेक्शन नहीं हो रहा है, मैं अपने आप में जैसे कि एक अलग फॉर्म में हूँ, तो थोड़ा सा ना शब्दों को सोच सोच के बोलना पड़ रहा है, क्योंकि लग रहा है जैसे दिमाग से सारी मेमोरी मेरी ना डिलीट हो गई है। <laughs> जो भी मैंने थ्री डी लाइफ से जाना है, सीखा है, वो सब डिलीट हो गया है और उसको एक्सप्लेन करने के लिए मैं शब्द ढूंढ ढूंढ के ला रही हूँ। तो थोड़ा सा मैं बीच में गैप लेके बात करूँ तो प्लीज़ झेल लेना, मुझे बर्दाश्त कर लेना आज के लिए, ठीक है। तो जैसे मैंने कहा कि यहाँ पे जो मून की एनर्जी है वो सन के साथ में रिप्रेजेंट हो रही है। सन को हम हमेशा रिप्रेजेंट करते हैं मैस्कुलिन एनर्जी से एंड मून को जो है हम रिप्रेजेंट करते हैं फैम फेमिनिन एनर्जी से, जो कि हम सबके अंदर होता है, एक ईड़ा और एक पिंगला, ठीक है। हम सबके अंदर सन एंड मून की एनर्जी होती है। तो जब ये दोनों, जब दोनों चीज़ें जब एक साथ आ रही हैं तो अपने आप में क्या आ रहा है, आप सोच सकते हैं कि अपने आप में एक ये अलाइनमेंट क्रिएट हो रही है, ठीक है। एक एनर्जी जो है अपने पावरफुल रोल में आ रही है। तो इसका जो आप देखेंगे कि आप सबसे ज़्यादा हैप्पीली नज़र आएंगे, लाइक आपको लगेगा कि जैसे कि मैं एक ड्रामा क्वीन हूँ, मैं एक मिस क्वीन हूँ, मतलब मैं एक सिर्फ एग्जांपल दे रही हूँ। आप अपने आप को बहुत अच्छे से फील करेंगे, लाइक जैसे कि समथिंग आप बहुत स्पेशल हो, और ये होना भी चाहिए। जैसे कि मैं पिछले वीडियो में मैंने कहा था कि अहम ब्रह्मास्मि के बारे में आप जानिए, उसको आप बार बार बोलिए ताकि आप एक अलाइनमेंट में आ पाएँ। मैंने बहुत पहले ही आपको अवगत कराया था और इसीलिए कराया था। तब तक जब आप उस चीज़ को चैंट करने लगेंगे तो ये पोर्टल, जैसे कि पोर्टल क्या, ये शुरुआत जो हो रही है एनर्जी की, जब इसमें आप जाएंगे ना तो आपकी आत्मा ऑलरेडी ये पहले से क्या कर चुकी है, ऐलान कर चुकी है कि आप एक हायर एनर्जी है। और जब हायर एनर्जी में जब आप टैप इन करेंगे तो अब आपके जो ब्लॉकेजेस हैं वो ऑटोमेटिकली रिलीज़ हो गए होंगे एंड हो जाएंगे कल तक। जो भी प्रॉब्लम्स आपकी हैं वो आज ही सॉर्ट आउट हो जाएंगी, ठीक है। तो जैसे मैंने कहा कि यहाँ पे एक अलाइनमेंट बन रहा है, यहाँ पे आपकी चीज़ें क्या क्या वर्क करी। देखो मैं बहुत पहले से आपको बताती आई रही हूँ, लेकिन फिर भी मुझे कहना पड़ रहा है कि सबसे ज़्यादा आपके थॉट यहाँ पे एक मैग्नेट की तरह वर्क करेंगे। यहाँ पे आप जो सोचेंगे वो इमीडिएटली कंप्लीट होगा। मैनिफेस्टेशन बहुत अच्छे से वर्क करेगा। और मैनिफेस्टेशन के लिए मैंने सोचा है, जस्ट मुझे अभी ये चैनलाइज हुआ है सीरियसली जब मैं आपको बात कर रही हूँ, क्योंकि इससे पहले नहीं, मतलब ऐसा कुछ नहीं सोचा था। अभी जैसे मैनिफेस्टेशन का नाम आया तो मेरे दिल में एकदम से एक पॉपअप हुआ कि क्यों ना मैं आपके लिए अफर्मेशन बना दूँ। तो मैं कंफर्म नहीं करती हूँ, लेकिन हाँ मैं ट्राई करूँगी, पूरा कोशिश करूँगी आप सबके लिए एक अफर्मेशन बनाने के लिए, ठीक है। तो इस बात को हम साइड में रखते हैं फ़िलहाल। तो यहाँ पे ना आपके जो एनर्जी है प्रॉपर एक तरह से अलाइनमेंट में है, और साथ ही साथ में आपके अंदर बहुत सारी एनर्जी आप फील करेंगे और आप अपने आप में बहुत सारे चेंजेस देखेंगे जो कि जैसे पहले आपको एक फ़िज़िकल वे में प्रॉब्लम्स चल रहे थे, वो आपके यहाँ बैलेंस एंड हील हो रहे हैं। एंड इमोशनली लेवल पे जो भी फेमिनिन या मैस्कुलिन डाउन फेस पे थे या लोअर उस पे थे फ्रिक्वेंसी पे, वो अब अप हो रहे हैं। ठीक है, ऐसी एनर्जी यहाँ पे नहीं है कि आप लो हो जाएं, क्योंकि एनर्जी प्रॉपर अपने आप में बैलेंस की तरफ जा रही है। और ये न्यू मून जो है आपको इनबैलेंस नहीं कराएगा। क्यों नहीं कराएगा? यहाँ पे आपके कोई ब्लॉकेजेस क्रिएट नहीं होंगे टोटल फिफ्टीन डेज़ में। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आप ऑलरेडी एनर्जी बैलेंस में है। यहाँ पे प्रॉब्लम कब आएगा? प्रॉब्लम आएगा तो आपकी तरफ से आएगा कि आप कहीं ना कहीं अपने आप को बदलने के लिए तैयार नहीं हैं, आप नहीं चाह रहे हैं खुद को बदलना, आप अपना कंफर्ट जोन छोड़ना नहीं चाह रहे हैं, जिस वजह से आपको प्रॉब्लम हो सकती है। ठीक है, तो ओवरऑल इस एनर्जी में ऐसा कोई रोल नहीं है कि आपको ये हर्ट करेगी या आपको प्रॉब्लम देगी या कोई प्रॉब्लम नहीं मिलेगा, बिकॉज यहाँ पे ऑटोमेटिकली एनर्जी बैलेंस में आ चुकी है। सन मून एक साथ हैं, इंटरनल लेवल पे भी हमारी divine feminine and masculine energy एक साथ होगी, साथ में यहाँ पे रीयूनियन भी मैनिफेस्ट हो रहा है क्योंकि यहाँ पे अलाइनमेंट आ रहा है। तो यहाँ पे फेमिनिन एंड मैस्कुलिन दोनों की एनर्जी जो है बैलेंस में आएगी। तो यहाँ पे एक दूसरे के साथ में मिलना है, बातचीत हो सकती है। अगर आप ब्लॉक में हैं या ब्लॉकेज मतलब आपका नंबर ब्लॉक में है या उन्होंने आपको कर रखा है या आपने उनको कर रखा है, तो कुछ ना ऐसा कुछ ना कुछ ऐसा सिनेरियो बनेगा कि आप अनब्लॉक होंगे, एक दूसरे से बात होंगी और आगे के लिए डिस्कस भी होगा। बहुत सारी चीज़ें इस पोर्टल में, पोर्टल के साथ साथ में इस न्यू मून में घटने वाली हैं। दूसरी अब एक चीज़ मैं यहाँ बता दूँ, जैसे कि मैंने कहा था कि वैसे प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन यहाँ पे ओवरफ्लो में अगर जो चीज़ होगी वो आपके लिए दुखदाई का कारण बनेगी। जैसे कि आपके अंदर ना अब क्या है ना, कूद कूद के नॉलेज निकल के आ रही है, अब आपको ज्ञान देना है, आप दूसरों को ज्ञान भी दे रहे हैं और जिसकी वजह से वो लोग नहीं मान रहे हैं और उसका कारण है और उसकी वजह से आप उसका आउटकम जो है जो आपको सुन नहीं रहे हैं या फिर वो आपको मतलब इम्पोर्टेंस नहीं दे पा रहे हैं, फिर चाहे वो फैमिली है या कोई भी है, तो आपको हर्ट हो रहा है, आपको बुरा लग रहा है। तो ऐसा नहीं करना है। ऑफकोर्स इस समय आप बहुत प्यारी एनर्जियों से भरे हुए हैं और आप चाहते हैं कि सामने वाला परेशान है तो उसे दुख से बाहर निकाल दें। ऑफकोर्स आप कीजिए, लेकिन उसके साथ में कीजिए जो रेडी है खुद को बदलने के लिए। ज़बरदस्ती किसी के साथ मत कीजिए, ज़बरदस्ती किसी को बदलाव की तरफ मत लेके जाइए, क्योंकि हर किसी की स्वतंत्रता है, हर किसी का एक अपना आज़ादी है, बदलना नहीं बदलना। आप ज़बरदस्ती करेंगे तो आप दुखी हो जाएंगे, क्योंकि आपको लगेगा कि आपकी ही कोई कमी रह गई है, ठीक है, आप खुद को डिमोटिवेट करेंगे। तो यहाँ पे ओवरफ्लो बहुत है, ओवरफ्लो में आप चीज़ें को ठीक करने की कोशिश करेंगे या बहुत कुछ करना कर, मतलब ट्राई करेंगे और जिसका आउटकम अच्छा ना मिले शायद आपको। तो मैं यहाँ पे ही इस बात को इसलिए बोल रही हूँ कि जो ओवरफ्लो आपको हो रहा है वो ओवरफ्लो आपको मैनिफेस्टेशन में लगाना है। वो आप अपने लेवल पे मेडिटेशन कीजिए, मेडिटेशन करके आप उन पर्सन के लिए प्रेयर कर सकते हैं, उनकी सोल से कनेक्ट होकर के उनको गाइड कर सकते हैं। सोल को गाइड कीजिए, क्योंकि वो थ्री डी लाइफ की चीज़ें नहीं समझ पा रही हैं, जो अभी उनका फिजिकल फॉर्म है वो नहीं समझ पा रहा है, बट सोल लेवल पे उनको आप गाइड कर सकते हैं, उनको डायरेक्शन दिखा सकते हैं। आप अपने लिए मैनिफेस्टेशन कर सकते हैं, आप अपने आप के लिए डायरेक्शन मांग सकते हैं, आप अपने आप को हील कर सकते हैं, आपकी बॉडी में कोई बीमारी है उसको हील कर सकते हैं, आपके बॉडी में या आपकी सोल में जो ब्लॉकेजेस हैं उसको आप हील कर सकते हैं। कंटिन्यू मेडिटेशन कीजिए, अपनी इच्छा शक्ति यानी कि थर्ड आई को एक्टिवेट कीजिए, थर्ड आई पे अपनी संकल्प एनर्जी को क्रिएट कीजिए, मन में एक निश्चित की भावना बना लीजिए कि ये मेरी चीज़ें हो गई ही हैं, कोई भी चीज़ है आपकी वो हो चुकी है, इस वे में चलिए। अपनी बॉडी को भी आप हील कर सकते हैं, माइंड को भी हील कर सकते हैं, रिलेशनशिप को भी हील कर सकते हैं, अदरवाइज़ एनर्जी को भी आप हील कर सकते हैं। इतना आपके पास पोटेंशियल है, स्ट्रेंथ है, पावर है, बिकॉज आप यहाँ पे एक बैलेंस एनर्जी में आ चुके हैं। तो बैलेंस एनर्जी जब आपकी शुरू हो चुकी है तो देर नहीं करनी चाहिए। बस मैं एक चीज़ कहूँगी कि ओवर रिएक्ट नहीं करना है किसी चीज़ को लेके, ओवरफ्लो में नहीं जाना है। ओवरफ्लो मैं बता चुकी हूँ, ओवर रिएक्ट मीन्स कि सामने कोई गलत हो रहा है और आप बहुत ज़्यादा भड़क गए, आप ऐसे कैसे हो, इतनी ये तो गलत है, ये वो है, फलाना ढीका बहुत होता है। ये सब नहीं करना है। आपको शांति से रहते हुए उस कंडीशन को ऑब्जर्व करना है अपने लेवल पे, और अपने लेवल पे जब चीज़ें समझ में आ जाए कि परेशानी कहाँ पे है और क्या है, उसको फिर मेडिटेशन में जाके हील कीजिए, उस सोल के साथ कांटेक्ट बनाइए और उस सोल को हील करके उसको डायरेक्शन दिखा के रिलैक्स हो जाइए। ना तो झगड़ा होगा, ना आपको समझाने की ज़रूरत पड़ेगी। सोल आप सोल के लेवल पे आप उसको डायरेक्ट गाइड कर देंगे तो घर में शांति आ जाएगी, सारी चीज़ें बैलेंस में आ जाएंगी और आप भी, आपको भी प्रॉब्लम नहीं होगा, लाइक जैसे कि आपको ईगो हर्ट नहीं होगा और ना ही सामने वाले का होगा। तो यहाँ पे दोनों चीज़ें क्या हैं, अच्छे से बैलेंस हो जाएंगी, राइट। तो मैं जैसे कह चुकी हूँ, पोर्टल की एनर्जी है अपने आप में बहुत हाई है। दूसरा कि New Moon की एनर्जी है, तो यहाँ पे रीयूनियन बहुत अच्छे से मैनिफेस्ट होगा और रीयूनियन की एनर्जी शुरू हो ही चुकी है, काफ़ी समय से हम कह रहे हैं, क्लासेजेस हो ही रही हैं, लेकिन जिन्होंने क्लासेजेस नहीं ली हैं उनके लिए मैं बता रही हूँ, मैनिफेस्ट कीजिए, अपनी मेडिटेशन में जाके बैठिए, पाँच या दस मिनट के लिए मतलब डीप ब्रीदिंग कीजिए। डीप ब्रीदिंग करने के बाद खुद को ओम के साथ जोड़िए, ओम का उच्च में उच्च स्वर में जाप कीजिए। क्यों करना है उच्च स्वर में? बिकॉज़ आपके अंदर कोई ऐसी हैवी एनर्जी है जो आपको डिस्ट्रैक्ट कर सकती है मेडिटेशन में, तो वो रिलीज़ हो जाएगी, ठीक है। एक तरह से आपका बॉडी एक्सरसाइज हो जाएगा। और उसके बाद यानी पाँच पाँच मिनट का ये गैप करके करना है, उसके बाद शांत होकर के मेडिटेशन में बैठना है और अपने डिवाइन पार्टनर को अपने थर्ड आई पे विजुलाइज़ करना है या उसको इनवाइट करना है उसकी एनर्जी को, और उसके साथ आपको वो बातें करनी है जो आप एग्जैक्टली में चाहते हैं। आपको वो मैसेज देना है तो दीजिए कि आप उनसे बात करना चाहते हैं, आप उनसे मिलना चाहते हैं, जो भी आप चाहते हैं वो डायरेक्शन आप उनको दीजिए और ये कंटिन्यू करना है, वो चीज़ आपकी हील हो जाएगी एंड कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। ये उन लोगों के लिए है जो क्लासेस नहीं लिए हैं। मैं सबके लिए काम करना चाहती हूँ और इसीलिए मैं यहाँ पे आपको बता रही हूँ, आप सबका जल्दी से जल्दी यूनियन हो। सच में ये मेरी बहुत कामना है कि सबकी चीज़ें ठीक हो जाएँ लाइफ की, जो आप चाहते हैं वो आपको मिल जाए, जो चीज़ आप लेके चले हैं अपने मन में वो चीज़ें आपकी पूरी हो जाए। तो डिवाइन आपको ब्लेस करे, बहुत सारा प्यार। तो या ये है आपके लिए चैनल मैसेज। आज मैं ज़्यादा नहीं बोल पा रही हूँ, हालांकि मुझे बहुत कुछ बताना था, लेकिन आ, सच में मेरी एनर्जी थोड़ी ऐसी है कि एनर्जी तो भरपूर है, एनर्जी में कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जैसे मैं उस एनर्जी में गई थी ना अनकंडीशनल वाली, जो मैंने फ़ील किया, वो जो ग्रेस मैंने पाई है ना, वो ग्रेस ऐसी है कि अभी ना ऐसा हो गया कि किसी से बात करने का दिल नहीं है, शांत एकदम आंखें बंद करके अपने आप में डूबी हुई हूँ। तो एक वो एनर्जी है मेरी। I don't know, मैं आपको पता नहीं आपको कैसा साउंड कर रहा है ये शब्द मेरा, लेकिन हाँ है ऐसा। तो मैं अभी जो बोल रही हूँ ना, सच में बहुत खींच खींच के बोल रही हूँ और एक एकदम से जैसे जोर लगा लगा कि इस बात को मैं कैसे एक्सप्लेन करूँ, इस बात को मैं कैसे एक्सप्लेन करूँ। तो अभी मेरे को जैसे एक्सप्लेनेशन में कुछ कमी रह गई हो ना, तो प्लीज़ डिवाइन कह रही हूँ, प्लीज़ <laughs> डिवाइन सोल फैमिली इस चीज़ को इग्नोर कीजिएगा, ठीक है। और प्लीज़ अपना ध्यान रखिए, बहुत प्यारा बहुत अमेजिंग टाइम है। साथ में मैनिफेस्टेशन बहुत अच्छे से होगा। मेडिटेशन कैसे करना है ये मैंने बता दिया, और मैं आपको क्या क्या दे सकती हूँ वो मैं सोच रही हूँ। वाटर टेक्निक यूज़ करना है, जिसको भी क्राउन चक्रा पे हेडेक हो रहा है, थर्ड आई पे हेडेक हो रहा है, या बॉडी में कहीं भी बहुत ज़्यादा हीट हो रही है, बहुत ज़्यादा ऐसा लग रहा है जैसे जल रहा है बॉडी अंदर से, वो एक काम कीजिएगा, पानी भर के रखिएगा एक बड़े से बर्तन में और उसमें अपने दोनों पैर रखते हुए और क्राउन चक्रा से एनर्जी को नीचे उतारना है। धीरे धीरे फील करते हुए सभी चक्रा से गुजरते हुए आपको उस पानी में जाने देना है पैरों के थ्रू, ठीक है। ऐसे चार से पाँच बार या पाँच या दस मिनट के टाइम तक करना है और उसके बाद देखेंगे कि आपके बॉडी में जो भी प्रॉब्लम्स थी या जो भी एनर्जी आपको डिस्ट्रैक्ट कर रही थी वो सारी की सारी रिलैक्स हो जाएगी, ठीक है। तो मैं हर चीज़ आपको समझा चुकी हूँ, ऐसा कोई भी प्रॉब्लम नहीं है इस पोर्टल में, घबराना नहीं है। अगर आप मायूस हो रहे हैं या आप परेशान हो रहे हैं तो ढूंढिए, ये कारण आपके अंदर खुद है, इसका जिम्मेदार आप खुद हैं, स्वयं हैं। यानी कि ये एनर्जी आपको कोई हार्म नहीं देगी, कोई प्रॉब्लम नहीं देगी। यहाँ इस बार तो हम ये भी नहीं कह सकते कि इमोशनली आप डाउन होंगे या हाई होंगे, क्योंकि दोनों एनर्जी एक साथ हैं। तो आप दोनों एनर्जी का वर्क करेंगे, आप मैस्कुलिन एनर्जी को भी वर्क करेंगे एंड फेमिनिन एनर्जी को भी वर्क करेंगे, आप दोनों का रोल एक साथ प्ले करेंगे, टाइम टाइम पे दोनों एनर्जियों का यूजेस करेंगे आप, ठीक है। तो ये आपकी एनर्जी है। आई होप आपको क्लियरिटी मिल गई होगी, आपको बहुत अच्छे से सारी चीज़ समझ में आ गई होंगी। नहीं भी समझ में आई है तो कमेंट में मुझसे पूछिएगा, ठीक है। इसी के साथ चलती हूँ, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अपना ध्यान रखिएगा, खुश रहिएगा और फिर से दोबारा से मेरा दिल से बहुत सारा प्यार एंड uh, बहुत सारी थैंक यू एंड ग्रेटिट्यूड आप सबके लिए, क्योंकि आपने मुझे इतना सारा बड़ा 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 दिल भेजा और वो दिल पाके मैं बहुत बड़ा <laughs> गार्डन गार्डन हो गई। सच में मैं बहुत खुश हुई। आपको पता है उसके बाद ना बहुत लोगों के मैसेजेस आए मेरे पास कि हमने भी आपको ड्रीम में देखा, हमने भी आपको ड्रीम में देखा, आपने हमारे हमको ऐसे बताया, आपने हमको वैसे बताया। अब मुझे ना शर्म आ रहा है <laughs> उस वीडियो उस आ, मतलब उन कमेंट्स को या मैसेजेस को डालने में कि सब बोलेंगे है ये क्या है, किस <laughs> ना देखा ना जाना, और मैं ड्रीम में पहुंच गई। तो मैंने डाला नहीं है, ठीक है। <laughs> लेकिन आप कहेंगे तो डाल दूँगी, लेकिन मैं नहीं डाल पा रही हूँ, मुझे अच्छा सा नहीं लग रहा। अच्छा सा मतलब कि ऐसा लग रहा अपने आप में नहीं लगता कि कहीं मैं कोई वो तो नहीं हूँ अजीब ही, कि नहीं होता जैसे कि <laughs> जैसे कि नहीं होते भूत प्रेत टाइप्स के <laughs> जो कहीं भी पहुंच जाते हैं। मैंने कहा कहीं मेरा मेरे साथ ये ना हो जाए। चलिए चलो आप हंस भी लिए इसी बहाने से। और या and thank you, God bless सभी को। Bye bye, love you my soul family.